हे गाइस, welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं प्रिंटेड कुर्ती के लिए एक सुंदर सा स्लीव्स का Design आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप चाहें तो इस Design को प्लेन कुर्ती पर या ट्राउज़र पर भी बना सकते हैं। तो इस Design को बनाने के लिए मैंने प्लेन येलो फैब्रिक के दो दो इंच के स्क्वायर पीसेस काट लिए हैं और इस तरीके से इन्हें फोल्ड करके छोटे-छोटे ट्रायंगल्स बना लिए। अब इन सभी ट्रायंगल्स को हमें इस ब्लैक कपड़े के ऊपर रखना है और सिलना है। इस ब्लैक फैब्रिक की चौड़ाई मैंने पाँच इंच ली है और लंबाई तेरह इंच, और इसे मैंने बीच में से फोल्ड करके इसकी किनारी पर सिलाई लगा ली। अब किनारी से तकरीबन आधा इंच की दूरी पर हमें इन येलो ट्रायंगल्स को रखना है ब्लैक पट्टी के ऊपर और इस तरीके से सिल देना है। ये देखिए, सभी ट्रायंगल्स को हमें बिल्कुल पास-पास रखना है इस तरह और इन्हें किनारी से सिल देना है। यहाँ पर आप चाहें तो दो अलग कलर के ट्रायंगल्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे एक येलो ट्रायंगल और एक वाइट ट्रायंगल। और ट्रायंगल्स का कलर आप अपनी कुर्ती के प्रिंट के हिसाब से ले सकते हैं। तो सभी ट्रायंगल्स को मैंने अच्छे से अटैच कर दिया है और इसकी किनारी से मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा काट दिया। अब हमें कुर्ती के आगे इस पट्टी को इस तरीके से उल्टा करके रखना है और इसकी किनारी पर सिलाई लगानी है। जो सिलाई हमने ट्रायंगल्स को अटैच करते हुए लगाई थी, बिल्कुल उसी सिलाई के ऊपर हमें सिलना है। अब इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे। अब इसके ऊपर हमें एक Lace अटैच करनी है। तो यहाँ पर मैंने एक गोल्डन कलर की Lace ली है, Plastic Mirror वाली Lace है ये, और इस तरह की लेसेस बाज़ार में आसानी से मिल जाती हैं। इस कुर्ती के गले पर भी मैंने गोल्डन और येलो कलर की Lace अटैच की थी, इसलिए मैंने इस कुर्ती की स्लीव्स पर भी गोल्डन कलर ऐड किया है इस Lace को लगा के। और बहुत आसानी से हमारा स्लीव्स का Design बनकर तैयार हो गया है। ये Design बनाने में तो बहुत सिंपल है ही और पहनने पर भी बहुत सुंदर लगता है। आप चाहे तो इसी तरह का Design अपने ट्राउज़र पर भी बना सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि ये Design पहनने पर कैसा लग रहा है और इस कुर्ती का गला मैंने कैसा बनाया है। तो इस कुर्ती का गला भी मैंने इसी तरह से फैब्रिक ट्रायंगल्स का इस्तेमाल करके बनाया है और आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.